उत्तर प्रदेश इस समय सियासत का सबसे बड़ा अखाड़ा बना हुआ है। राज्य की नौ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव है और ऐसे में सभी सियासी दल जोर आजमाइश में लगे हुए हैं। वहीं इन नौ सीटों में सबसे अधिक चर्चित सीट की बात करें तो मैनपुरी जिले की करहल सीट पर परिवार बनाम परिवार की लड़ाई देखने को मिल रही है। सैफई परिवार की तरफ से तेज प्रताप यादव को मैदान में उतारा गया है, जबकि भाजपा ने अनुजेश यादव को प्रत्याशी बना दिया। अनुजेश रिश्ते में अखिलेश के बहनोई लगते हैं। अब इन सब के बीच में aparna yadav ने अपने बयान में कहा कि वह परिवार का धर्म निभाते हुए भतीजे का प्रचार करेंगी या फिर पार्टी की तरफ से जीजा के पक्ष में उतरेंगी। mulayam singh yadav की छोटी बहू अपर्णा से जब पूछा गया कि करहल उपचुनाव में वह भतीजे यानी तेज प्रताप और अनुजेश में से किसे समर्थन करेंगी, तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि करहल में तो उनका भतीजा तेज प्रताप यादव चुनाव लड़ रहा है। करहल में भाजपा के उम्मीदवार उनके जीजा जी हैं। aparna yadav ने स्पष्ट कहा कि जहां तक चुनाव प्रचार का सवाल है तो पार्टी ने अभी उनसे वहां चुनाव प्रचार करने के लिए नहीं कहा। यदि प्रचार के लिए कहा जाएगा तो वहां भी वह चुनाव प्रचार करने जाएंगी। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि ससुराल के लिए भी तो जो दायित्व होते हैं वो निभाने पड़ते हैं। उत्तर प्रदेश की नौ विधानसभा सीटों पर तेरह नवंबर को मतदान होगा और तेईस नवंबर को परिणाम आएंगे। जबकि अपने दर्शकों को बता दें कि इन सबके बीच में एक बड़ी खबर सामने आई है कि उत्तर प्रदेश की नौ विधानसभा सीटों पर जो तेरह नवंबर को मतदान होने वाले थे वो अब बीस तारीख को होंगे, क्योंकि चुनाव आयोग ने ये बड़ा फैसला किया है कि बीस तारीख को चुनाव होंगे और नतीजे तेईस नवंबर को ही आएंगे। नौ सीटों पर सबसे हॉट सीट मैनपुरी की करहल बनी हुई है। यहां से दो हज़ार बाईस यूपी विधानसभा चुनाव में akhilesh yadav जीते थे। दो हज़ार चौबीस में सांसद बनने के बाद अखिलेश ने इस्तीफा दे दिया था, इसलिए इस सीट पर उपचुनाव हो रहा है। सपा ने करहल से तेज प्रताप को टिकट दिया तो वहीं बीजेपी ने रिश्ते में उनके फूफा अनुजेश को उम्मीदवार बनाया। करहल सीट पर उपचुनाव परिवार बनाम परिवार हो गया है। शिवपाल यादव और धर्मेंद्र ने अनुजेश यादव पर जमकर निशाना साधते हुए संबंध खत्म करने की बात कही। फिलहाल देखना यही होगा कि आने वाले दिनों के नतीजे किसके पक्ष में दिखाई देंगे।